फेंक दिहले थरिया बलम गईले Jharia पहुँच लें कि ना। ये गीत हम सभी लोगों ने सुना है और हम इस समय Jharia आ गए हैं। और जब वो पूछती है महिला कि उठे हिया में लहरिया पहुँच लें कि ना, है?
हाँ पहुँचने के लिए।
तो ये वही Jharia है और हम Jharia विधानसभा में हैं और Jharia के हम एक खदान में खड़े हैं जहाँ ओपन माइंस जिसको आप कह सकते हो।
माइंस।
यहाँ जब आप चारों तरफ नज़र घुमा करके देखेंगे तो आपको धुआं, अभी तो इस समय धुआं ही दिखाई दे रहा है क्योंकि दिन है, रात में ये लपटों जैसी दिखाई पड़ती है, रात में पूरा आग दिखेगा।
दिन। हाँ रात में पूरा आग दिखेगा यहाँ पे।
और इस चीज़ को लेकर के यहाँ खासी राजनीति होती रही है, मगर ये किसी भी तरीके से राजनीतिक मसला नहीं बन पाता है।
नहीं सिर्फ मिथिलेश पासवान।
क्या नाम है आपका? मिथिलेश जी कितने सालों से रह रहे हैं? मिथिलेश जी इसी रास्ते से गुजर रहे थे जब हम जिस रास्ते पर खड़े हैं कमोबेश, तो हमने इनकी मोटरसाइकिल रोक ली, कहा थोड़ी बात कर लेंगे हम लोगों से, कहा ठीक है।
यहाँ पर
अब क्या किस तरीके की दिक्कत परेशानी है यहाँ आप लोगों को, स्थानीय लोगों को Jharia में?
यहाँ यहाँ पर सबसे बड़ा दिक्कत है कि ये भूमिगत आग लगा हुआ है पंद्रह से बीस किलोमीटर के दायरे में, और हम लोग इसी आग में रह रहे हैं।
अच्छा। हम्म।
बीसीसीएल हो या राज्य सरकार हो, इसके द्वारा हम लोग बीसीसीएल कोल इंडिया की कंपनी है, Bharat coking coal limited, जो कि हम लोग को कहीं बसाने के लिए कहा जा रहा था।
बीसीसीएल क्या है? Bharat coking coal limited, ठीक है। अच्छा, इस जगह से।
हाँ, पाँच साल से हम लोग को आश्वासन दिया जा रहा कि आप लोग को जरेडा के तहत जो है कहीं सुरक्षित जगह में बसाया जाएगा, मगर ये सिर्फ कागजी कलम पे रह जा रहा, हम लोग को बसाया नहीं जा रहा।
अच्छा। हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
और इसमें कितने आदमी ज़मीन दोज हो गए।
अच्छा।
हाँ, बहुत सारा परिवार जो है ज़मीन के अंदर चला गया, जीवित मर गया।
हम्म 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 हम्म।
तो फिर कोई
हाँ।
ये यहाँ जब आप जिस जगह हम खड़े हैं यहाँ बहुत आगे जाने की खा- सख्त हिदायत दी जा रही है कि बहुत आगे मत जाइए, मगर यहाँ जब आप देखेंगे तो ये एक तरीके से दरार फटी हुई है और दरार से ही धुआं निकल रहा है और इसी से बड़ी बड़ी लपटें निकलती हैं, है ना?
कब धंस जाएगा कोई
हम्म।
कब धंस जाएगा इस बात?
कब ये अंदर चला जाएगा कोई नहीं बता सकता।
आप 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 आगे जाएँगे जहाँ पे गाड़ी लोड होती है
हम लोग अभी खड़े हैं, हम लोग अभी भी अंदर जा सकते हैं।
हम्म
वहाँ पर अभी भी आपको आग दिखेगी दिन में भी बहुत सारे।
हाँ, इसी में
हम्म हम्म,
Jharia में अभी एक साल पहले एक बाप बेटा ज़मीन के अंदर चला गया।
अच्छा।
एक दुकान था उसका बाल ए, आपका ऊपर कुली के आसपास, वो पूरा
घर सहित।
तो जैसे आप लोग तो यहाँ के रहने वाले हैं, किस हीरा हवारी जो भी होती है या जो काम नहीं होता है वो किस स्तर पर नहीं, जैसे इसमें जैसे ये आप ओपन माइनिंग बता रहे हैं कि ओपन माइनिंग हो गई, वो जो पीछे पहाड़ दिखाई पड़ रहा है वो कृत्रिम पहाड़ है, ठीक है, उसको यहाँ का आपने कोयला निकाल लिया और ऊपर का जो क्रस्ट है, ऊपर का जो लेयर है पत्थर का, वो धीरे धीरे आपने डंप कर दिया बड़ी बड़ी गाड़ियों से, है ना।
घर हम्म, बनाया गया उसको। जी। हाँ, डंप कर दिया। हम्म,
उसके बाद वो पहाड़ बन गया है और उस पर अब कुछ नहीं हो सकता और वहीं लगी हुई है आग, है ना।
पहाड़ बन गया। हाँ, जो ये लोग डंप कर रहा माल, उसमें आग लगा हुआ है, उसको कहीं दूसरे जगह गिरा रहा है तो वो फिर वो आग वहाँ फैल जा रहा है, मतलब आग इसी तरह फैलते जा रहा है।
ये हम्म हम्म। अच्छा, तो ये एक बताइए, आंकड़ा जो कितने लोग इससे प्रभावित हैं खास तौर से?
पैंतालीस हज़ार।
पैंतालीस हज़ार लोग प्रभावित हैं।
पैंतालीस हज़ार लोगों को चिन्हित किया गया जरेडा के तहत कि इन लोगों को सुरक्षित जगह पे बसाया वो सेंट्रल गवर्नमेंट का एक स्कीम है जरेडा।
अच्छा। जरेडा मतलब? अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है।
हाँ अभी कुछ दिन पहले पीयूष गोयल भी आए थे यहाँ।
अच्छा हाँ।
हाँ वो इसी सिलसिले में आए थे कि जो पैंतालीस हज़ार परिवार असुरक्षित स्थान पर रह रहा उसको बीसीसीएल और जरेडा राज्य सरकार के माध्यम से कहीं सुरक्षित जगह पे इसको बसाया जाए।
हम्म। अच्छा।
मगर ये योजना पाँच साल से चल रहा है, बसाया नहीं जा रहा, सिर्फ ये भाषणबाजी होता है।
हम्म हम्म, हम्म। क्या नाम है आपका?
प्रमोद सिंह।
प्रमोद सिंह। कहाँ के रहने वाले हैं प्रमोद जी?
मैं वैशाली ज़िला का रहने वाला हूँ।
वैशाली ज़िले के। कितने सालों से यहाँ गए हैं?
मैं यहाँ जन्म से ही हूँ।
जन्म से ही हैं।
हम्म।
जन्म से अब तक इस इलाके में लगातार आग ही लगी हुई है आपके?
हाँ हाँ हम लोग तो आग उसी समय से देख रहे हैं जब से पैदा हुए हैं तब से। जब से होश संभाले हम लोग आग देख ही रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। इसको लेकर के किस किस तरीके की बातचीत होती है?
बहुत तरह की बातचीत हो रही है, घर देंगे, ये कुछ आदमी को विस्थापित किया गया है, लेकिन ऐसा जगह पर किया गया है जहाँ कमाने धमाने का कोई साधन ज़रिया है नहीं तो वहाँ कोई जाना चाहता है नहीं।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म
जब हमारे हमारे को जब रोटी दाल पाने की सुविधा नहीं है तो मैं वहाँ क्यों जाऊँगा रहने के लिए?
हम्म हम्म
मेरे को दो पैसे की आमदनी हो, मैं तो वहाँ रहूँगा।
हम्म हम्म।
मैं हूँ प्राइवेट वर्कर।
क्या करते हैं आप?
हम लोग हाईवा चलाते हैं।
कुल कितने बच्चे हैं?
अभी बच्चे नहीं हैं, शादी हो गई है, बच्चे नहीं हैं।
शादी हो गए बच्चे नहीं है। कितने तक पढ़ाई लिखाई किए हैं?
इंटर किया हूँ।
इंटर किए हैं। इंटर के बाद हाईवा चलाने लगे।
हाँ। हाँ।
तो इस इलाके में भी हाईवा चलाते हैं आप?
हाँ हाँ। इधर से इधर से ही जाते हैं लेकर।
तो क्या अच्छा यही रास्ते से लेकर के जाते हैं। ये इस बात का भी डर रहता है कि कभी भी हाईवा भी धंस जाएगा।
धंस जाएगा तो क्या करेंगे? जाएँगे और क्या करेंगे?
बक्सर से आए हुए कितना समय हो गया Jharia में?
हमारा तो जन्म ही यहाँ हुआ है।
जन्म ही यही हुआ है।
हाँ हमारे बाब
आपके कौन आए थे? दादाजी, पिताजी?
दादाजी आए थे और पिताजी भी थे।
हम्म। Jharia इसलिए भी कि खास तौर से एक दौर में अब जो मजदूर हैं वो भले दूसरी ओर जाते हैं, अब लुधियाना, पंजाब और गुजरात की ओर जाने लगे। एक दौर था लोग Jharia जाते थे, हाँ, या कलकत्ता जा जाते थे, पूरब की ओर जाते थे। एक कलकत्ता को लेकर के भी एक बहुत बहुत मशहूर गीत रहा है ना कि लागल झुलनिया के धक्का बलम कलकत्ता पहुंच गए हैं।
हाँ हाँ सुने हैं।
वो ये मतलब कि उस दौर में लोग पूरब जाते थे, अब पश्चिम की ओर जाने लगे, चूँकि यहाँ रोजगार के भी जो मौके थे वो सीमित हो गए और जो भी मौके थे उसमें भी किसी न किसी तरीके से सेंध लग गई।
हाँ हाँ हाँ।
अब कहीं ना कहीं वो जो विस्थापन हुआ उसके बाद वो रोजगार का पूरा मसला कमज़ोर हुआ। अब आप क्या करते हैं?
मैं हाईवा चलाता हूँ।
आप भी हवा चलाते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
यहाँ से कहाँ कहाँ तक माल लेके जाते हैं? कोयला लाते हैं?
हाँ कोयला लेकर के जाते हैं निरसा और इधर साइडिंग में भी चलता है सिंदरी साइडिंग आपका इधर भूतगड़िया हाँ इधर कच्ची बलिहारी है।
हाँ। अच्छा। हम्म हम्म हम्म, अच्छा। हम्म हम्म।
R T P S Raghunathpur Bengal टाटा.
अच्छा। इतनी इतनी दूर तक कोल कोयला लेके चले जाते हैं।
हाँ ले लेके चले जाते हैं।
कितना मिलता है पैसा?
पैसा कहाँ मिलता है? पैसा के नाम पे तो खाली कैसे आदमी जी रहा है वही बहुत है।
हम्म।
हाँ।
हाईवा तो मगर बहुत भारी गाड़ी है।
भारी गाड़ी है तो पैसा हम लोग को मिले मालिक लोग दे तब ना।
हम्म। कितना देता है लोग?
वो कभी महीने का दो हज़ार कभी तीन हज़ार।
इतना कम।
हाँ इतना कम।
तो इसको लेकर के यहाँ बहुत सारा यूनियन है, देखते हैं लेफ़्ट पार्टी वाला भी यूनियन बनाए हुए है, कांग्रेस वाला भी यूनियन बनाए हुए है, भाजपा का भी अपना यूनियन है।
हाँ। हाँ।
यूनियन वाला लोग ये बात नहीं बोलता है कि ड्राइवर लोग को उचित वेतनमान मिले।
ना ना ड्राइवर ड्राइवर खलासी का तो कोई माई बाप ही नहीं है। रोड पर हम लोग चलते हैं गालियाँ सुनते रहते हैं धक्का खा रहे हैं यही तो है।
अच्छा। हम्म। हम्म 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 हम्म।
मैं रघुवर जी से कहूँगा बीजेपी की सरकार से कि हम लोग को जितना जल्दी हो सके सुरक्षित स्थान पे बसाया जाए, वरना एक दिन बहुत बड़ा यहाँ पे विनाश हो जाएगा। पैंतालीस हज़ार परिवार कभी भी ज़मीन के नीचे जा सकता है। इस पर यदि सरकार ध्यान दे तो हम लोग शायद सुरक्षित जगह पे पहुँच जाए, वरना हम लोग का ज़िंदगी अंधकार में है।
हम्म। वरना हमारी जिंद वरना हमारी ज़िंदगी क्या?
अंधकार में कहीं।
हम लोगों की बेरोज़गारी भी बड़ी समस्या है, जिससे हम लोग बहुत परेशान हैं।
अच्छा। हम्म।
कमाने खाने का कोई साधन नहीं है, किसी तरह अपना जीवन पार कर रहे हैं यहाँ पे।
हम्म हम्म हम्म।
इसके लिए सरकार से हमारा अनुरोध है कि वो हम लोग पर भी ध्यान दे और हम लोग के लिए भी कुछ करे।
हम्म हम्म। रोज़गार है। यही ना? क्या नाम है आपका?
हाँ हाँ बिल्कुल इंद्र कुमार पासवान।
अच्छा। क्या करते हैं इंद्र आप?
आप मैं तो अभी पढ़ाई कर रहा था कंपटीशन कर रहा हूँ अभी और बेरोज़गार हूँ।
अच्छा। हम्म।
हमारे तरफ़ के सभी आठ नंबर अड़तालीस वार्ड के नल के समस्या, पानी के समस्या, रहने का समस्या, ये सब बहुत तरह का झेलने पड़ता है।
अच्छा।
जैसे देख सकते हैं ये सारे डस्ट वगैरह जो गाड़ी
हाँ ये जो सारे हवा इस रास्ते से गुजरते हैं वो इस कदर डस्ट उड़ाते हैं कि मतलब आप बगल में खड़े नहीं रह सकते।
खड़े नहीं रह सकते हैं और सारा ये मतलब एक बार निकल जाने के बाद सारा एकदम पूरा पार्ट्स ही एकदम पूरा गंदा ही हो जाना है।
Jharia में अगर आप सफ़ेद शर्ट पहन करके निकले हैं तो अपने आप में ये एक बहुत बड़ा
हाँ।
वो सूखने के हाँ सूखने के लिए भी रख दिए अगर घर में कपड़ा
रिस्क है। हम्म। अच्छा कपड़ा धुलने के बाद।
हाँ।
तो वो समझिए कि आधा ऐसे ही गंदा हो जाएगा आधा आप पहन के निकलिए वो गंदा हो जाएगा फिर।
हम्म हम्म। अच्छा एक चीज आपका नाम बताइए।
उसको साफ़ कीजिए या ना कीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
मेरा विशाल पासवान नाम हुआ।
आपका विशाल नाम है आपका?
इंद्र कुमार पासवान।
दोनों लोग साथ आइए। इंद्र और विशाल दोनों लोगों से एक चीज़ और पूछनी है गुटखा बहुत सस्ता हो गया है क्या?
नहीं नहीं ऐसा नहीं है कि गुटखा सदका सस्ता हो गया।
नहीं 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 नहीं, ऐसा कोई नहीं। सिर्फ़ डस्ट के लिए केवल मुँह में जब मतलब अंदर डस्ट ना घुस जाए, इसी
खाना पड़ता है।
अच्छा।
के लिए बाहर निकले हुए तो ये शौक।
मगर ये तो डस्ट से ज़्यादा खतरनाक है ना गुटखा।
जी जी जी।
डस्ट नहीं घुसेगा इसके लिए आप गुटखा अगर मुँह में डाल लीजिएगा तो गड़बड़ा ना जाएगा।
नहीं तो ये हमेशा उपयोग करने के लिए नहीं है, बस हमेशा थोड़ा बहुत कभी शौक ही के लिए।
कभी कभार शौकिया।
आदमी कोई शौकिया पानी पी लेता है।
ठीक है। तो ये ये बताइए कि किस तरीके की दिक्कत हो रही है, खास तौर से ये जो पूरी माइनिंग दिखाई पड़ रही है हमें ओपन एयर,
वो तो सबको दिखाई दे रही है वो सब समझ जाते होंगे कि क्या है बोलने का तो है नहीं इसमें बताने का भी कुछ नहीं है।
सब समझ जाते क्या हो रहा ठीक है। प्रत्यक्षम किम प्रमाणम टाइप का मामला है ना।
हाँ हाँ।
तो इसको लेकर के किसी भी तरीके से कहीं पॉलिटिकल एजेंडा नहीं बनता दिखता।
कहीं पर नहीं, बिल्कुल ही बात ही नहीं उठाया जाता है।
वो तो अगर होता तो अभी तक ऐसे थोड़ी रहता।
हम्म ये देखिए।
ये देखिए आदमी डर से खड़ा है यहाँ कब कखनी गिर जाए कोई ठीक नहीं है इसका।
हम्म कोई ठीक नहीं है। चारों तरफ दरारें फटी हुई हैं।
यही रास्ता से हम लोग हमेशा ही जाना आना रहता है।
हम्म
इस पे कोई तरह का काम भी नहीं चल रहा, ना सोचा जाता है। और हमेशा सात आठ बजे रात को जब भी आए इसी तरह से पार होना है।
हम्म हम्म।
किसी टाइप का भी कोई सुविधा नहीं, कोई सुनवाई नहीं।
कोई कहीं कोई सुनवाई नहीं है। ठीक है, तो ये जब दो नौजवान मिल गए, बुजुर्गों से बातचीत हुई, और ये सारे आप भी ग्रेजुएशन कर रहे हैं,
नहीं नहीं हम मैं पढ़ाई नहीं कर रहा हूँ मैट्रिक पास हूँ।
मैट्रिक पास हैं, उसके बाद
उसके बाद बस काम का तलाश में हूँ।
काम के तलाश में हैं।
बस।
किससे उम्मीद है?
किससे उम्मीद रहे? आदमी तो उम्मीद सिर्फ़ अपने आप से कर रहा है कि, कि कहीं भी लग जाए और क्या।
आदमी अब सत्ता और व्यवस्था से उम्मीदें छोड़ चुका है, खुद से उम्मीदें बांध ली हैं इन्होंने, नौजवानों ने। The Bihar mail के लिए हमने कोशिश की कि हम खासतौर से जब धनबाद के इलाके में, Jharia के इलाके में आए हैं, तो वहाँ सिर्फ आपको किसी नेता के इंटरव्यू के बजाय वहाँ की जो जनताना समस्याएं हैं उस पर बातचीत करें। The Bihar Mail के लिए मैं विष्णु नारायण सत्यम के साथ, बहुत धन्यवाद।